Hello my dear students, welcome to my channel Alpha Knowledge Box. इस वीडियो में आज हम class 6 hindi के एनुअल एग्जाम के एक क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं और ये क्वेश्चन पेपर kendriya vidyalaya के स्टूडेंट्स के लिए है। पेपर 60 मार्क्स का होगा, टाइमिंग होगी टू एंड हाफ आवर्स और सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। सबसे पहले क्वेश्चन आपको एक गद्यांश से पूछा जाएगा। इस गद्यांश को अच्छी तरह से पढ़ना है और उसमें पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। प्रश्न एक, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर लिखिए। यहाँ पर एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चंस हैं। चलिए गद्यांश को पढ़ते हैं। संसार में सबसे मूल्यवान वस्तु समय है, क्योंकि दुनिया की अधिकांश वस्तुओं को घटाया या बढ़ाया जा सकता है, पर समय का एक क्षण भी बढ़ा पाना व्यक्ति के बस में नहीं है। समय के बीत जाने पर व्यक्ति के पास पछतावे के अलावा कुछ नहीं होता। विद्यार्थी के लिए तो समय का और भी अधिक महत्व है। विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य है शिक्षा प्राप्त करना। समय के उपयोग से ही शिक्षा प्राप्त की जा सकती है। जो विद्यार्थी अपना बहुमूल्य समय खेलकूद, मौज मस्ती तथा आलस्य में खो देते हैं, वे जीवन भर पछताते रहते हैं, क्योंकि वे अच्छी शिक्षा प्राप्त करने से वंचित रह जाते हैं और जीवन में उन्नति नहीं कर पाते। मनुष्य का कर्तव्य है कि जो क्षण बीत गए हैं उनकी चिंता करने के बजाय जो अब हमारे सामने है उसका सदुपयोग करें। गद्यांश का पहला प्रश्न है, समय को सबसे अमूल्य वस्तु क्यों कहा गया है? पहला विकल्प है, इसका एक क्षण भी घटाया बढ़ाया नहीं जा सकता। दूसरा, समय व्यक्ति के वश में नहीं। तीसरा, समय ही व्यक्ति के जीवन को बदल सकता है। और चौथा, मनुष्य उस समय की गति को नहीं रोक सकता। पहली लाइन में देखिए, संसार में सबसे मूल्यवान वस्तु समय है, क्योंकि दुनिया की अधिकांश वस्तुओं को घटाया बढ़ाया जा सकता है, पर समय का एक क्षण भी बढ़ा पाना मनुष्य के बस में नहीं है। इसलिए सही उत्तर हो जाएगा, इसका एक क्षण भी घटाया बढ़ाया नहीं जा सकता। दूसरा प्रश्न है, विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य है। पहला विकल्प है जीवन को सुखी बनाना, दूसरा व्यक्ति के जीवन में समय का महत्व, तीसरा गुरुओं का आदेश मानना और चौथा शिक्षा प्राप्त करना। यहाँ पर देखिए, विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य है शिक्षा प्राप्त करना, इसलिए सही उत्तर है शिक्षा प्राप्त करना। तीसरा प्रश्न है, विद्यार्थी जीवन भर क्यों पछताते रहते हैं? पहला विकल्प है क्योंकि वे आलसी होते हैं। दूसरा विकल्प, जो अपना कीमती समय मौज मस्ती और आलस्य में खो देते हैं। तीसरा, जो ज्ञान प्राप्त नहीं करते। और चौथा, जो विद्यार्थी माता-पिता और गुरुओं की आज्ञा का पालन नहीं करते। यहाँ पर देखिए, जो विद्यार्थी अपना बहुमूल्य समय खेलकूद, मौज मस्ती और आलस्य में खो देते हैं, वे जीवन भर पछताते रहते हैं। सही उत्तर है जो अपना कीमती समय मौज मस्ती और आलस्य में खो देते हैं।
चौथा प्रश्न है, समय के संबंध में व्यक्ति का क्या कर्तव्य बताया गया है? पहला, परिश्रम करें। दूसरा, मन लगाकर पढ़ाई करें। तीसरा, बीते समय के बारे में पश्चाताप न करके वर्तमान समय का सदुपयोग करें। और चौथा, असफल होने पर निराश न हो, पुनः प्रयास करें। यहाँ पर देखिए, मनुष्य का कर्तव्य है कि जो क्षण बीत गए हैं उसकी चिंता करने के बजाय जो अब हमारे सामने है उसका सदुपयोग करें। उत्तर हो जाएगा, बीते समय के बारे में पश्चाताप न करके वर्तमान समय का सदुपयोग करें। और गद्यांश का अंतिम प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक समझाइए। पहला है समय का सदुपयोग, दूसरा समय और मनुष्य, तीसरा अमूल्य समय और चौथा विद्यार्थी और समय। गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक हो जाएगा समय का सदुपयोग। प्रश्न दो, निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर लिखिए। काव्यांश है, रिमझिम रिमझिम सी बूंदे जग के आंगन में आई, अपने लघु उज्जवल तन में कितनी सुंदरता लाई, मेघों ने गरज गरज कर मादक संगीत सुनाया, इस हरी भरी संध्या ने हमको उन्मत्त बनाया, सूखी सरिताओं ने फिर सुंदर नव जीवन पाया। काव्यांश का पहला प्रश्न है, कविता में किस ऋतु का वर्णन किया गया है? शरद ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु या शिशिर ऋतु? पहली लाइन में लिखा हुआ है रिमझिम रिमझिम सी बूंदे, और रिमझिम रिमझिम बूंदे पड़ती हैं वर्षा ऋतु में, इसलिए उत्तर है वर्षा ऋतु। दूसरा प्रश्न है, मेघों ने क्या सुनाया? कविता, चुटकुले, कहानी या फिर संगीत? इस लाइन में देखिए, मेघों ने गरज गरज कर मादक संगीत सुनाया। उत्तर हो जाएगा संगीत। तीसरा प्रश्न है, इस कविता में संध्या शब्द के साथ कौन सा विशेषण है? हरी भरी, लाल काली, पीली पीली, नीली पीली। इस लाइन में देखिए, इस हरी भरी संध्या ने हमको उन्मत्त बनाया। यहाँ पर हरी भरी शब्द विशेषण है, इसलिए उत्तर हो जाएगा पहला हरी भरी। अगला अगला प्रश्न है, सूखी सरिताओं ने क्या पाया? मृत्यु, हरियाली, नवजीवन, उन्माद। अंतिम कड़ी में देखिए, सूखी सरिताओं ने फिर सुंदर नवजीवन पाया, इसलिए उत्तर है नवजीवन। अंतिम प्रश्न है, काव्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक सुख का संसार, वर्षा ऋतु, वन गमन, बसंत ऋतु। काव्यांश का उपयुक्त शीर्षक है वर्षा ऋतु। प्रश्न नंबर तीन, यहाँ पर भी एक गद्यांश है, ये आपकी पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर लिखिए। गद्यांश है, वास्तविक लोकगीत देश के गांवों और देहातों में है, उनका संबंध देहात की जनता से है, बड़ी जान होती है इनमें। चौथा, कजरी, बारहमासा, सावन आदि मिर्जापुर, बनारस और उत्तर प्रदेश के अन्य पूर्वी और बिहार के पश्चिमी जिलों में गाए जाते हैं।
बाउल और भतियाली बंगाल के लोकगीत हैं। पंजाब में माहिया आदि इसी प्रकार के हैं। हीर रांझा सोनी महिवाल संबंधी गीत पंजाब में और ढोला मारू आदि के गीत राजस्थानी में बड़े चाव से गाए जाते हैं। पहला प्रश्न है, लोकगीतों का वास्तविक संबंध किनसे है? शहरों से, कस्बों से, गांव व देहातों से, दूर दराज के प्रांतों से। यहाँ पर देखिए, वास्तविक लोकगीत देश के गांवों और देहातों में है, इसलिए सही उत्तर है तीसरा, गांव व देहातों से। दूसरा प्रश्न है, बंगाल के प्रमुख लोकगीत कौन से हैं? चौथा, कजरी, माहिया, बाउल और भतियाली। यहाँ पर देखिए, बाउल और भतियाली बंगाल के लोकगीत हैं, इसलिए खा प्रश्न का उत्तर है बाउल और भतियाली। तीसरा प्रश्न है, सोनी महिवाल कहाँ का लोकगीत है? बंगाल का, बिहार का, पंजाब का या उत्तर प्रदेश का? यहाँ पर देखिए, हीर रांझा सोनी महिवाल पंजाब के लोकगीत हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा पंजाब का। अगला प्रश्न है, लोकगीत पाठ के लेखक कौन है? प्रेमचंद, विष्णु प्रभाकर, विनय महाजन या भगवत शरण उपाध्याय। लोकगीत पाठ के लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा राजस्थान का लोकगीत है? कजरी, बाउल, पूर्वी और ढोला मारू। राजस्थान का लोकगीत है ढोला मारू। यहाँ पर फोर नंबर होना चाहिए। इस प्रश्न का उत्तर है ढोला मारू। प्रश्न चार, निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर लिखिए। ये काव्यांश आपकी पाठ्य पुस्तक के पाठ वन के मार्ग में से लिया गया है। पुरते निकसी रघुवीर दुई वधु, धर धीर दय मग में डगद्वय, झलकी भरी भाल कनी जलकी, पुट सूख गए मधुरा धरवय। इसे आप पूरा पढ़ लीजिएगा। चलिए इसमें पूछे गए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, वन के मार्ग में पाठ के कवि कौन है? सूरदास, तुलसीदास, कबीरदास, रैदास। सही उत्तर है तुलसीदास। दूसरा प्रश्न है, रघुवीर की वधु कौन थी? सीता, गीता, द्रौपदी या कुंती? सही उत्तर है सीता। अगला प्रश्न है, पर्णकुटी किस चीज से बनती है? पर्ण का अर्थ होता है पत्ती। पहला पत्थर से, पानी से, पत्तों से या इसमें से कोई नहीं। सही उत्तर है पत्तों से। अगला प्रश्न है, राम और सीता के साथ कौन वन में गया? राम और सीता के साथ वन में गए थे लक्ष्मण। अगला प्रश्न है, लक्ष्य शब्द का क्या अर्थ है? सुनकर, देखकर, बोलकर या कहकर। लक्ष्य शब्द का अर्थ होता है देखकर। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यहाँ पर भी एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, सुग्रीव के बड़े भाई का क्या नाम था? सुग्रीव के बड़े भाई का नाम था बाली। दूसरा क्वेश्चन है, शबरी ने राम को किससे मित्रता करने के लिए कहा? शबरी ने राम से सुग्रीव से मित्रता करने को कहा। अगला प्रश्न है, पंपा सरोवर के पास किसका आश्रम था? इसका सही उत्तर है महर्षि मातंग का। अगला प्रश्न है, हनुमान ने किस दिशा की ओर मुंह करके अपने पिता को प्रणाम किया? इसका सही उत्तर है पूर्व दिशा की ओर। और अगला प्रश्न है, मैनाक पर्वत हनुमान से क्या चाहते थे? मैनाक पर्वत हनुमान से चाहते थे कि वे विश्राम करें। प्रश्न नंबर छः है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्य में से क्रिया विशेषण शब्द छांट कर लिखिए। वाक्य है, सोनाली जल्दी जल्दी मुंह में लड्डू ठूसने लगी। यहाँ पर क्रिया विशेषण है जल्दी जल्दी। दूसरा प्रश्न है, लोक शब्द लगाकर दो नए शब्द बनाइए। ये शब्द हो जाएंगे लोकसभा, लोक कथा। अगला प्रश्न है, खाली स्थान भरिए। यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया है, उसमें कुछ खाली स्थान दिए हुए हैं। इस पैराग्राफ को आपको पढ़ना है और उसमें दिए गए खाली स्थान को भरना है। खाली स्थान भरने पर ये पैराग्राफ हो जाएगा, तुरही भारत के कई प्रांतों में प्रचलित है। यह देखने में अंग्रेजी के एस या सी अक्षर की तरह होती है। भारत के विभिन्न प्रांतों में पीतल या कांसे से बना यह वाद्य अलग अलग नामों से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, विलोम शब्द लिखिए। पहला शब्द है लाभ, इसका विलोम शब्द हो जाएगा हानि। और दूसरा शब्द है दिन, इसका विलोम शब्द हो जाएगा रात। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विशेषण शब्दों के साथ उपयुक्त संज्ञा शब्द लगाइए। पहला विशेषण शब्द है पथरीला, इसके साथ उपयुक्त संज्ञा हो जाएगा रास्ता। और दूसरा विशेषण शब्द है रसीला, इसके साथ उपयुक्त संज्ञा शब्द हो जाएगा आम। अगला प्रश्न है, गोल मटोल का प्रयोग कर वाक्य बनाइए। वाक्य आप कोई भी बना सकते हैं, जैसे रामू कितना गोल मटोल है। प्रश्न नंबर सात है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 20 से 30 शब्दों में लिखिए। यहाँ पर प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक से पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या-क्या काम करती थी? उत्तर है, लेखिका इतवार की सुबह अपने मोज़ों व स्टॉकिंग को धोने और अपने जूतों को पॉलिश करने का काम करती थी। दूसरा प्रश्न है, माँ मोहन के ऐसे ऐसे कहने पर क्यों घबरा रही थी? उत्तर है, मोहन के ऐसे ऐसे कहने पर माँ इसलिए घबरा रही थी कि वह बीमारी का नाम नहीं बता पा रहा था। वह केवल पेट पर हाथ रखकर जोर जोर से कराह रहा था। माँ ऐसे ऐसे को कोई भयानक नई बीमारी समझ रही थी। तीसरा प्रश्न है, राजप्पा ने नागराजन का टिकट एल्बम अंगीठी में क्यों डाल दिया? इसका उत्तर है, साकल खटखटाने की आवाज़ सुनकर राजप्पा ने सोचा कि पुलिस आ गई है, तलाशी लेने पर वह पकड़ा जा सकता है, इसलिए उसने नागराजन का एल्बम अंगीठी में डाल दिया। चौथा प्रश्न है, हेलेन केलर प्रकृति की किन चीज़ों को छूकर और सुनकर पहचान लेती थी? उत्तर है, हेलेन केलर प्रकृति की कुछ चीज़ों को छूकर और सुनकर पहचान लेती थी, जैसे भोजपत्र के पेड़ की चिकनी छाल और चीड़ की खुरदरी छाल को स्पर्श से पहचान लेती थी। बसंत के दौरान टहनियों में नई कलियां फूलों की मखमली पंखुड़ियों को स्पर्श से पहचान लेती थी। प्रश्न सात का अंतिम प्रश्न है, लेखक ने प्रकृति के अक्षर किन्हें कहा है?
उत्तर है, लेखक के अनुसार पहाड़, समुद्र, सितारे, नदियाँ, जंगल, जानवरों की पुरानी हड्डियाँ और अनेकों ऐसी चीज़ें हैं जिनके माध्यम से इतिहास को पढ़ा जा सकता है। इसलिए लेखक ने इन सब चीज़ों को प्राकृत के अक्षर कहा है। प्रश्न नंबर आठ है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर चालीस से पचास शब्दों में दीजिए। पहला प्रश्न है, आश्रम में गांधी कई ऐसे काम भी करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। पाठ से तीन ऐसे प्रसंगों को अपने शब्दों में लिखो जो इस बात का प्रमाण हो। उत्तर है, गांधी जी आश्रम में अपने हाथ से चक्की से आटा पीसा करते थे। इतना ही नहीं, कभी-कभी वो चक्की ठीक करने के लिए घंटों मेहनत करते थे। वे बर्तनों की सफाई अपने हाथों से किया करते थे। वे बर्तनों को रगड़ रगड़ कर चमकाते थे। वे रसोई घर में सब्जियों को धोने, छीलने, काटने का कार्य स्वयं करते थे। गांधी जी रसोई घर के सफाई का पूरा ध्यान रखते थे। दूसरा प्रश्न है, कविता मैं सबसे छोटी हूँ में ऐसी बड़ी न हूँ मैं क्यों कहा गया है? क्या तुम भी हमेशा छोटे बने रहना पसंद करोगे? उत्तर है, इस कविता में एक बच्ची छोटी रहकर माँ के साथ रहना पसंद करती है। वह ऐसी बड़ी बनना पसंद नहीं करती जिससे वह माँ का प्यार दुलार ना पा सके। बड़ी बनकर वह माँ के प्यार को खोना नहीं चाहती। इसलिए इस कविता में ऐसी बड़ी न हूँ मैं की कामना की गई है। हाँ, हम भी हमेशा छोटे बने रहना पसंद करेंगे। प्रश्न नंबर नौ है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। पहला है परिश्रम का महत्व, दूसरा है समय का सदुपयोग और तीसरा है स्वतंत्रता दिवस। इसे आप स्वयं करिएगा। प्रश्न नंबर दस, ये प्रश्न पत्र का अंतिम प्रश्न है। बीमारी के कारण दो दिन का अवकाश मांगने हेतु तो अपने विद्यालय के प्राचार्य महोदय को पत्र लिखिए अथवा अपनी बहन के जन्मदिन की पार्टी में आमंत्रित करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए। प्रार्थना पत्र में सबसे पहले आप लिखेंगे सेवा में, इसके बाद प्राचार्य जी, अपने स्कूल का नाम, फिर दिनांक, इसके बाद विषय, विषय में लिखेंगे दो दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र के संबंध में, फिर लिखेंगे महोदय सविनय निवेदन है, मुझे कल रात से बुखार है, डॉक्टर ने मुझे तीन दिन आराम करने की सलाह दी है, इस कारण मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ। अतः मेरा आपसे निवेदन है कि मुझे दस तीन दो हज़ार चौबीस से बारह तीन दो हज़ार चौबीस तक का अवकाश देने की कृपा करें, आपकी महान कृपा होगी। इसके बाद धन्यवाद। आपका आज्ञाकारी शिष्य या शिष्या, अपना नाम, अपनी कक्षा और अपना रोल नंबर। प्रश्न दस में अथवा प्रश्न था, अपनी बहन के जन्मदिन की पार्टी में आमंत्रित करने हेतु तो अपने मित्र को पत्र लिखिए। पत्र में सबसे ऊपर आप लिखेंगे पता, प्रिय अनुज, अपने मित्र का नाम, सस्नेह नमस्कार। इसके बाद बहुत दिनों से तुम्हारी कोई खैर खबर नहीं। तुम्हें यह जानकर खुशी होगी कि मेरी छोटी बहन का जन्म दिवस अगले महीने आने वाला है, जिसे हम सब परिवारजनों ने सबके साथ मिलकर मनाने का कार्यक्रम बनाया है। इसमें मैंने अपने सभी मित्रों को आमंत्रित किया है। तुमसे भी मेरा अनुरोध है कि तुम इस समारोह में अपनी उपस्थिति दर्ज कराओ। इस निमंत्रण में मेरे अनुरोध के साथ साथ मेरी बहन का भी निवेदन है। आखिर तुम उसके वही अंशुल भैया हो जो विद्यालय जाने से पूर्व उसे टॉफ़ी देकर जाते थे और वह चहक उठती। हम दोनों तुम्हारे आगमन की प्रतीक्षा करेंगे। शेष मिलने पर तुम्हारा अभिन्न मित्र।
कुछ इसी तरह का प्रश्न पत्र आपसे भी पूछा जा सकता है। इस वीडियो को देखने के साथ साथ आपको जो भी पोर्शन दिया गया है उसे बहुत अच्छी तरह से तैयार करें। This is the end of video. Thanks for watching.